Indian pangolin के बारे में ध्यान रखिएगा। इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है हमें जीएस प्रीलिम्स और जीएस पेपर थर्ड के कंजर्वेशन सेक्शन से पूछे जा सकते हैं। अभी अभी जो है Odisha Forest Environment Department ने जो है आ, पहली जो रेडियो टैगिंग है वो Indian pangolin की की है जिससे जो है इनका रिहेबिलिटेशन जो है वो प्रोटोकॉल जो है इनका आ, कि इनको हम प्रोटेक्ट करेंगे एनिमल्स को इन स्टेट्स में। और उसके लिए जो जियो टैगिंग जो ये रेडियो टैगिंग हो रही है उससे इनका प्रोटेक्शन किया जाएगा। अब इसके बारे में हम देखें तो रेडियो टैगिंग जो है Indian pangolin की आ, जो नंदनकानन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसमें रिलीज़ की गई ताकि पोस्ट रिलीज़ मॉनिटर किया जा सके कि उसका जो है पोचिंग होता है या फिर जो है उसको आ, बेचा जाता है कहीं तो सर्वेलेंस पे रहे कि कहाँ जो है ये चीज़ें जा रही हैं। मध्य प्रदेश के बाद उड़ीसा में दूसरी बार जो है ये दूसरा स्टेट है जिसमें रेडियो टैगिंग की गई है इंडियो Indian pangolin की। चाइनीज़ pangolin भी होती है जो कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। Indian pangolin के बारे में देखें तो इसकी थिक स्केली स्किन होती है। आप जैसा कि इमेज में देख सकते हैं ये बिल्कुल कड़ी स्किन होती है इसकी। और hunted for meat and used in traditional Chinese medicine. तो इसको हंट किया जाता है मीट के लिए और ट्रेडिशनल चाइनीज़ मेडिसिन भी बनाते हैं। Pangolin जो है ये most trafficked wild life species है दुनिया भर में। इसको जो है बेचा खरीदा जाता है बहुत ज़्यादा। Indian pangolin जो है ये एट जो pangolin स्पीसीज हैं उसमें से सबसे बड़ी है। एट स्पीसीज जो pangolin की हैं उसमें से इंडियन और चाइनीज़ pangolin इंडिया में मिलती हैं। ये दोनों स्पीसीज जो है शेड्यूल्ड वन में और पार्ट वन में जो है प्रोटेक्टेड है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत। और नॉक्टर्नल एनिमल है जो कि गड्ढे में रहना पसंद करता है और जो है आंट और टर्माइट्स को खाता है ये। आईयूसीएन रेड लिस्ट में देखें तो Indian pangolin जो है इंडेंजर्ड कैटेगरी में है, इसकी कैटेगरी याद रखिएगा। तो Indian pangolin के बारे में ध्यान रखिएगा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन हमें प्रीलिम्स में और कंजर्वेशन सेक्शन जो जीएस पेपर थ्री में है उसमें क्वेश्चन पूछे जा सकते।